Good morning friends. अब तक हमने देखा था कि 1773 के रेगुलेटिंग एक्ट के द्वारा जो बंगाल के गवर्नर थे उसको गवर्नर जनरल बना दिया गया। तो आज हम उससे आगे देखते हैं भारत के गवर्नर जनरल। तो अब 1833 ईस्वी में चार्टर एक्ट पारित होता है ब्रिटिश संसद में, और इस चार्टर एक्ट के द्वारा अब जो बंगाल का गवर्नर जनरल है उसे भारत का गवर्नर जनरल बना दिया जाता है। तो इस प्रकार अब भारत में भारत का गवर्नर जनरल आ चुका था, बंगाल का गवर्नर जनरल नहीं रहा था। तो भारत का जो पहला गवर्नर जनरल बना वो था विलियम बैटिंग। तो हम भारत के पहले गवर्नर जनरल के बारे में कुछ बातें पढ़ते हैं और इसी तरह आगे के गवर्नर जनरल के बारे में भी बातें पढ़ेंगे। <clears throat> देखिए, प्रथम गवर्नर जनरल विलियम बैटिंग 1828 से 1835। तो ये बंगाल के गवर्नर जनरल के रूप में आया था, लेकिन 1833 के चार्टर एक्ट के द्वारा भारत का गवर्नर जनरल बना दिया गया। ये वीग दल का सदस्य था, ब्रिटेन में एक वीग दल था उसका सदस्य था, और बैंथम के उपयोगितावाद सिद्धांत में विश्वास रखता था। इसने जो महत्वपूर्ण काम किया, इसने 1829 ईस्वी में धारा 17 के तहत सती प्रथा पर रोक लगाई। ये जो सती प्रथा पर रोक लगी थी ये राजा राम मोहन राय के प्रयासों से लगी थी। राजा राम मोहन राय जो कि बहुत ही बड़े समाज सुधारक थे उस समय, तो उनके प्रयासों से ये इसने रोक लगाई थी। <clears throat> एक व्यक्ति जिसने इस रोक का विरोध किया था वो थे राधाकांत देव, जो कि धर्म सभा नामक संगठन से संबंध रखते थे। ये महत्वपूर्ण तथ्य याद रखिएगा। <clears throat> अब आगे विलियम बैटिंग ने ठग प्रथा का भारत में उन्मूलन किया, और ये उन्मूलन उन्होंने किया कर्नल सैलीमैन के नेतृत्व में। इसने अफीम के व्यापार का भी नियमन किया। अब जो अफीम का व्यापार है वो केवल बॉम्बे बंदरगाह से ही किया जा सकता था। हमने देखा कि कॉर्नवालिस के समय में अदालतें स्थापित हुई थी, तो कॉर्नवालिस द्वारा जो भ्रमणशील अदालतें स्थापित हुई थी उसको इन्होंने बंद करवा दिया था। और इसने एक अच्छी चीज़ करी कि अब न्यायालय में स्थानीय भाषाओं का प्रयोग भी किया जा सकता है। 1835 ईस्वी में इसने कलकत्ता में मेडिकल कॉलेज की स्थापना की।
इसके समय एक विवाद हुआ जिसे आंग्ल प्राच्य विवाद के नाम से जाना जाता है। वह यह था कि 1833 से पहले 1813 का चार्टर एक्ट आया था और उसमें ये बात थी कि भारत में शिक्षा के विकास के लिए सालाना 1 लाख रुपए खर्च किए जाएंगे, लेकिन अब इनके उपयोग को लेकर ही विवाद हो गया था। जो लोक शिक्षा समिति थी उसके जो 5 सदस्य थे वो अंग्रेज़ों के समर्थक थे और जो शेष 5 सदस्य थे वो संस्कृत और फारसी के सदस्य थे। तो अब विलियम बैटिंक क्या करता है कि मैकाले को लोक शिक्षा समिति का अध्यक्ष बनाता है। तब 2 फरवरी 1835 को मैकाले एक मैकाले स्मरण पत्र जारी करता है और इसमें अपना एक सिद्धांत देता है जो कि प्रसिद्ध सिद्धांत है, विप्रिवेशन थ्योरी या फिर निस्यंदन सिद्धांत। अब इस सिद्धांत में क्या था, यह सिद्धांत किस प्रकार था कि भारतीय उच्च वर्ग को अंग्रेजी माध्यम में पाश्चात्य शिक्षा दी जाए और ये जो पाश्चात्य शिक्षा है अब ये बाद में जाके उच्च वर्ग से ये शिक्षा टपक टपक कर या फिर छन छन कर जन साधारण तक अपने आप ही पहुंच जाएगी। तो ये मैकाले का निस्यंदन सिद्धांत था जिसे 7 मार्च 1835 को स्वीकार कर लिया गया 7 मार्च 1835 को। कालांतर में इसे लागू गवर्नर जनरल आर्क ऑकलैंड द्वारा किया गया था। ये हम आगे पढ़ेंगे, अभी इसे केवल स्वीकार किया गया है। अब हम देख लेते हैं कि समिति में जो अंग्रेजी समर्थक कौन कौन से थे और प्राच्य समर्थक यानी संस्कृत फारसी के समर्थक कौन कौन थे। तो इसमें काफ़ी थे। जो प्रमुख व्यक्ति नाम याद रखना है जो अंग्रेजी समर्थक था वो था राजा राममोहन राय, क्योंकि ये भारतीय व्यक्ति था और अंग्रेजी भाषा का समर्थक था शिक्षा में। इसी प्रकार प्राच्य समर्थन में देखें कि एक अंग्रेजी व्यक्ति जेम्स प्रिंसेप जो कि समर्थक था किसका, संस्कृत और फारसी का। ये तो प्रमुख नाम याद रखने हैं और हम देख लेते हैं कि अंग्रेजी समर्थक कौन कौन थे और प्राच्य समर्थक कौन कौन थे। William Bentinck, Macaulay, Hector Munro, Elphinstone, Trevelyan और राजा राम मोहन राय, ये अंग्रेजी समर्थक थे। और संस्कृत और फारसी समर्थक जेम्स प्रिंसेप, थॉमस प्रिंसेप और विल्सन। आगे चलते हैं, हम देखते हैं कि अंग्रेजी शिक्षा लागू करने के इन लोगों के क्या कारण थे। पहला ये कि कंपनी को अब सस्ते कर्मचारी मिल सकते थे और कंपनी जो अपने प्रशासनिक सुधार है उनको आसानी से लागू कर सकती थी और शिक्षा के माध्यम से ही किसी व्यक्ति की मानसिकता को बदला जा सकता था, तो भारतीय मानसिकता बदली जा सकती थी, उन्हें अंग्रेजों का समर्थक बनाया जा सकता था और अंग्रेजी संस्कृति का समर्थक भी बनाया जा सकता था, जिससे अंग्रेजों का व्यापार और वाणिज्य बढ़े। और अंग्रेजी शिक्षा के माध्यम से ही ईसाई धर्म का प्रचार प्रसार किया जा सकता था।
तो 1835 ईस्वी में अंग्रेजी को भारत की प्रशासनिक भाषा बना दिया गया। एक चीज़ याद रखना कि विलियम बेंटिंक प्रेस पर प्रतिबंध के खिलाफ था। हालांकि ये अपने शासनकाल में ऐसा कर नहीं पाया था, प्रतिबंध नहीं हटा पाया था, लेकिन ये इसके खिलाफ था। बैटिंग ने 1831 में मैसूर और 1834 ईस्वी में कुर्ग और कछार को अंग्रेजी रियासत में मिला लिया था। अब हम मैकाले के बारे में थोड़ा सा देख लेते हैं कि मैकाले विधि सदस्य के रूप में भारत आया था 1833 ईस्वी के ही चार्टर एक्ट के अनुसार, और इसे यानी मैकाले को भारत में कानूनों का संहिताकरण करता कहा जाता है। आगे जो गवर्नर जनरल बनता है 1835 में, चार्ल्स मैटकॉफ। तो चार्ल्स मैटकॉफ को समाचार पत्रों का मुक्तिदाता कहा जाता है क्योंकि इसने प्रेस पर से प्रतिबंध हटा दिया था। मैंने पूर्व में बताया था कि बैटिंग प्रेस पर से प्रतिबंध हटाना चाहता था, लेकिन वो अपने शासनकाल में नहीं हटा पाया था। उसके पास चार्ल्स, हालांकि भूमिका उसी ने तैयार कर दी थी, तो आगे जाकर चार्ल्स मैटकॉफ समाचार पत्रों पर से प्रतिबंध को हटा देता है और इसका श्रेय इसको मिल जाता है। तो चार्ल्स मैटकॉफ को कहा जाता है समाचार पत्रों का मुक्तिदाता। और एक इम्पोर्टेंट बात ये कि यही वह व्यक्ति था जो अंग्रेजी प्रतिनिधि बनकर 1818 ईस्वी में राजस्थान की समस्त रियासतों से संधि करने गया था। अब आगे देखते हैं लॉर्ड ओकलैंड। लॉर्ड ओकलैंड के समय प्रथम आंग्ल अफगान युद्ध हुआ था। इससे पहले हमने देखा था कि प्रथम आंग्ल अफगान युद्ध से पहले एक त्रिगुट निर्माण हुआ था और त्रिगुट निर्माण के बाद प्रथम आंग्ल अफगान युद्ध होता है। त्रिगुट निर्माण अफगान का शहजादा शाह सुजा, रणजीत सिंह और अंग्रेज। तो अब हम देखते हैं प्रथम आंग्ल अफगान युद्ध 1839 से 42 तक चला। कारण था अफगानिस्तान का राजा था दोस्त मोहम्मद, जो कि रूस से दोस्ती कर रहा था और ये अंग्रेजों को जमा नहीं। कलकत्ता से दिल्ली के बीच जीटी रोड का पुनर्निर्माण कराता है कौन? होर्डिंग। अब आगे चलते हैं लॉर्ड एलन बरो 1842 से 1844। ये 1843 ईस्वी में सिंध का विलय कर लेता है और ये विलय होता है नेपियर के नेतृत्व में। और लॉर्ड एलन ब्रो 1843 ईस्वी में दास प्रथा पर प्रतिबंध लगा देता है। दास प्रथा किसके तहत? धारा 5 के तहत। और ये घोषणा भी 1833 ईस्वी के चार्टर एक्ट में की गई थी।
इसके बाद आता है लॉर्ड होर्डिंग प्रथम। और लॉर्ड होर्डिंग प्रथम के बारे में हम पढ़ चुके हैं कि ये जब governor general था तभी प्रथम आंग्ल सिख युद्ध हुआ था 1845-46 ईस्वी में। उसके बाद भारत में प्रमुख गवर्नर जनरल और अंतिम गवर्नर जनरल लॉर्ड डलहौजी, जिसके बारे में हम विस्तार से पढ़ेंगे। 1848 से 1856, 1857 में फिर क्रांति हो ही चुकी थी, तो उसके बाद में वॉइसरॉय बनते हैं, वो हम आगे देखेंगे। तो अंतिम गवर्नर जनरल भारत का लॉर्ड डलहौजी। तो डलहौजी को आधुनिक भारत के मानचित्र का निर्माता कहा जाता है। इसने भारतीय रियासतों का बड़े स्तर पर ब्रिटिश साम्राज्य में विलय किया था। अब हम देखते हैं कि किस किस प्रकार ये विलय करता है। तो युद्ध द्वारा किए गए विलय, पंजाब का 1849 ईस्वी में, सिक्किम का 1850 ईस्वी में, <clears throat> lower जो बर्मा है, नीचे का जो बर्मा है, और पीगू का 1852 ईस्वी में। अब इसके बाद देखते हैं हम कि शांतिपूर्ण तरीके से किए गए विलय। तो जो शांतिपूर्ण तरीके से किए गए विलय हैं तो इनके तहत कौन सी नीति अपनाई गई? गोद निषेध नीति, व्यपगत नीति, हड़प नीति। तो इनके बारे में हम देखते हैं कि डलहौजी ने भारतीय रियासतों को तीन भागों में बांटा। पहली रियासतें जो अंग्रेजों के आने के समय स्वतंत्र थी और बाद में अंग्रेजों से संधियां कर लेती हैं, ठीक है। <clears throat> दूसरी रियासतें जो पहले मुगलों और मराठों के अधीन थी और अभी वह अंग्रेजों के अधीन हैं। और तीसरी अंग्रेजों द्वारा स्थापित की गई रियासतें। अब इन तीनों के बारे में क्या क्या प्रावधान थे कि पहली रियासत <clears throat> जो कि अंग्रेजों से आने से पहले स्वतंत्र थी और बाद में अंग्रेजों से आकर संधि कर लेती हैं, तो उन्हें गोद लेने का अधिकार है, परंतु जो दूसरी और तीसरी रियासतें हैं उन्हें गोद लेने से पहले अंग्रेजों से पूछना पड़ेगा। इसमें भी इन्होंने करा कि जो दूसरी रियासत है को वैसे यथासंभव अनुमति दे दी जाएगी, यानी मुगलों मराठों के अधीन थी और जो अंग्रेजों के पास आ गई थी उन्हें अनुमति दे दी जाएगी, लेकिन तीसरी रियासतें जिन पे सीधा ही अंग्रेजों ने अधिकार किया था उनका विलय कर लिया जाएगा। तो ऐसी रियासतें कौन कौन सी थी? 1848 में सतारा पर अधिकार कर लिया, 1849 में जेतपुरा या संबलपुर पर, 1850 ईस्वी में बघाट पर, 1852 ईस्वी में उदयपुर जो कि एमपी में पड़ता था, 1853 ईस्वी जो कि 1853 ईस्वी झांसी का विलय कर लिया गया, काफ़ी फेमस है झांसी। 1854 में नागपुर का और 1855 में करौली का, हालांकि करौली को वापस दे दिया गया था, ये याद रखिएगा। कोर्ट ऑफ डायरेक्टर्स के कहने पर करौली को वापस दे दिया गया था।
1856 ईस्वी में कुशासन का आरोप लगाकर डलहौजी ने अवध का विलय कर लिया था और ये जो विलय हुआ था वो आउट्रम की रिपोर्ट के आधार पर किया था। इससे पूर्व 1851 में ही डलहौजी ने अवध के बारे में कह दिया था कि एक दिन यह ग्लास फल यानी चेरी हमारे मुंह में आकर गिरेगी। ये डलहौजी का फेमस कथन था। और जो ये अवध का राजा था वाजिद अली शाह, इसको इसने कलकत्ता भेज दिया था। और ये जो वाजिद अली शाह है इस पर प्रेमचंद की एक कहानी है, शतरंज का खिलाड़ी। अब 1853 ईस्वी में डलहौजी बकाया धन के बदले हैदराबाद से बरार छीन लेता है और 1853 में पेशवा बाजीराव द्वितीय के पुत्र नाना साहब की पेंशन बंद कर देता है। 1853 में कर्नाटक के नवाब की पेंशन बंद कर देता है और 1855 ईस्वी में तंजोर के राजा की उपाधि छीन लेता है। मुगल बादशाह की उपाधि छीनने का भी प्रयास इसने किया था और लाल किला खाली करने का आदेश दिया था। अब हम देखते हैं डलहौजी के सुधार। तो सुधार महत्वपूर्ण है क्योंकि 1852 ईस्वी में ये भारत में तार सेवा की शुरुआत करता है और तार विभाग का प्रमुख बनाता है ओ शैकने सी को। 1853 में भारत में रेल सेवा की शुरुआत करता है और भारत में जो पहली रेल चली थी वो बॉम्बे से थाने के बीच चलाई गई थी 1853 ईस्वी में। और इस रेल का जो इंजन था उसका नाम था फेरी क्वीन। 1854 ईस्वी में ये डाक सेवा शुरू करता है और उस समय जो डाक टिकट होता था वो 2 पैसे का होता था और डलहौजी ने सैनिकों के लिए भी डाक टिकट अनिवार्य कर दिया था। 1854 ईस्वी में ये सार्वजनिक निर्माण विभाग, जिसे आप PWD के नाम से जानते हैं, वो बनाता है और इसके तहत ही 1854 में यूपी में गंग नहर का निर्माण करवाता है। 1854 ईस्वी में शिक्षा में सुधार करवाता है और ये जो सुधार थे ये चार्ल्स वुड के नेतृत्व में किए गए थे, इसलिए जो इस शिक्षा में सुधार है इन्हें कहा जाता है वुड डिस्पैच। और ये चार्ल्स वुड कौन था? ये बोर्ड ऑफ कंट्रोल जो कि ब्रिटेन में थी उसका अध्यक्ष था। अब वुड डिस्पैच के मुख्य प्रावधान क्या थे? पहला ये कि अंग्रेजी शिक्षा नीति का उद्देश्य पाश्चात्य ज्ञान का प्रचार प्रसार करना है। दूसरा कि माध्यमिक शिक्षा जो है वो मातृभाषा में ही दी जाए। फिर इसके बाद जो माध्यमिक शिक्षा है वो अंग्रेजी और स्थानीय दोनों भाषाओं में दी जाए, लेकिन जो उच्च शिक्षा है वो केवल अंग्रेजी में ही होनी चाहिए।
जिला स्तर पर एंग्लो वर्नेकुलर स्कूल खोले जाए, यानी कि दोनों भाषाओं में। और पांचों प्रांतों में शिक्षा विभाग की स्थापना की जाए और इनमें कमिश्नर नियुक्त किया जाए जो कि गवर्नर जनरल को सीधे रिपोर्ट करेगा। इसी प्रकार प्रमुख नगर कलकत्ता, बॉम्बे और मद्रास में विश्वविद्यालय खोले जाएं। अध्यापकों के प्रशिक्षण की उचित व्यवस्था की जाए। महिला शिक्षा को बढ़ावा दिया जाए, तकनीकी शिक्षा को बढ़ावा दिया जाए और व्यावसायिक शिक्षा को बढ़ावा दिया जाए। तो चूंकि ये जो सुधार थे वुड डिस्पैच के, ये जो प्रावधान थे ये बहुत ही अच्छे थे, शिक्षा के क्षेत्र में क्रांतिकारी थे, तो इस कारण वुड डिस्पैच को शिक्षा का मैग्ना कार्टा कहा जाता है। अब हम देखेंगे डलहौजी के प्रशासनिक सुधार। तो डलहौजी ने जो नए जीते गए क्षेत्र थे उनमें नॉन रेगुलेटिंग अरेंजमेंट लागू कर दिया था। इसमें क्या होता था कि इनमें इस जगहों पर कमिश्नर की नियुक्ति की जाती थी जो कि सीधे भारत के गवर्नर जनरल के प्रति उत्तरदायी होता था। सैनिक सुधारों में देखें तो सैनिक मुख्यालय कलकत्ता से शिमला लाया गया, तोपखाना कलकत्ता से मेरठ लेकर आया, सिखों और गोरखों की संख्या इसने सेना में बढ़ा दी थी और सेना में यूरोपियंस की भी संख्या इसने बढ़ा दी थी। तो इस प्रकार आज हमने भारत के गवर्नर जनरल पढ़े। इसके आगे वाले सेशन में हम भारत के वॉइसरॉय देखेंगे। Thank you very much.